सर्दियों के मौसम में हरे मटर की निमोने की सब्ज़ी तो ख़ास तौर पे पसंद की जाती है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं निमोने की सब्ज़ी। Hello friend, welcome to my channel SH Fun India. तो हरे मटर की निमोने की सब्ज़ी बनाने के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लगेंगे आइए देख लेते हैं। फ्रेश हरी मटर चाहिए इसके लिए, और अदरक लहसुन का पेस्ट, इसमें हरी मिर्च भी मैंने कूट ली है थोड़ी सी, अच्छी तरह से इसे कूट लीजिए। मैंने 2 टमाटर लिए हैं और प्याज काट लिया है। मिक्सर में आप हरी मटर को हल्का दरदरा पीस लीजिए और ये ज़्यादा पिसा हुआ नहीं होना चाहिए। देखिए कुछ इस तरह से दरदरा पीसना है आपको, थोड़ा मोटा रहना चाहिए, इसमें कुछ पूरी तरह से पेस्ट नहीं बनना चाहिए। फिर पैन गरम करके उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे। सरसों का तेल यूज़ करें तो स्वाद अच्छा आता है। इसे गर्म होने दें। अब ये गर्म हो गया है, इसमें जो हमने पेस्ट बनाया था मटर का उसे डालेंगे और उसे अच्छी तरह से भूनेंगे। और ये जलना नहीं चाहिए, धीमी आंच में हम भूनेंगे इसे। ये कुछ भुन गया है इस तरह से, अब धीरे धीरे भूनते रहेंगे। इसका जो भी पानी है वो सूख जाए, ड्राई हो जाए, उस तरह से आपको भूनना है थोड़ी देर तक। मैंने मटर की क्वांटिटी कम ली है क्योंकि सिर्फ 2 लोगों के लिए बना रही हूँ, तो आपके जितने मेंबर हो घर में उस हिसाब से बनाएं। और तेल गरम कर लें, थोड़ा जीरा डाल लें और कटा हुआ प्याज डाल दीजिए। इसको अच्छी तरह से थोड़ा सा भून लीजिए। फिर अदरक लहसुन का पेस्ट भी आप डाल दीजिए इसमें और इसको भी अच्छे से भून लीजिए। फिर टमाटर पीस रखा है मैंने, उसको भी जब प्याज हल्का ब्राउन हो जाए फिर उसके बाद आप इसमें टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे और इसको भी अच्छी तरह से भून लेंगे। ये अच्छी तरह से भूनना है टमाटर को। फिर उसके बाद इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर थोड़ा सा आधा चम्मच मैंने लिया है अपनी सब्ज़ी की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग, और धनिया पाउडर। फिर उसके बाद इसमें लाल मिर्च ले लीजिए थोड़ा सा। ये कश्मीरी लाल मिर्च मैं डाल रही हूँ, ये तीखी नहीं होती है ज़्यादा। आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप लाल मिर्च वैसे वाली भी डाल सकते हैं। और इसको सबको अच्छी तरह से भून लीजिए। थोड़ा सा नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार और इसको अच्छी तरह से भून लीजिए मसाले को। जब मसाला भून जाए तो इसमें थोड़ा सा 1 कप पानी ऐड कर दीजिए और इसको अच्छी तरह से मिक्स करिए और बॉयल आने का वेट करिए। इसमें आप अपने मनपसंद जितना भी आप क्वांटिटी, आपको अगर आलू पसंद है तो थोड़ा सा आलू डाल दीजिए। मैंने आलू कम डाले हैं क्योंकि मेरे घर में आलू लोगों को कम पसंद है, तो आलू काट करके डाल दीजिए छोटे छोटे पीसेस। और थोड़ी सी ऐसे साबुत मटर भी लेकर के डाल सकते हैं, उसका भी टेक्सचर अच्छा आएगा। तो मैंने थोड़ी सी साबुत मटर ली है, ऊपर से डाल दिया है। अब इसको थोड़ा सा पक जाने देते हैं, तो उसके लिए इसको ढक करके थोड़ी देर वेट करते हैं 2 मिनट के लिए कि ये मटर और आलू अच्छी तरह से पक जाएं। अभी चेक कर लिया है, मटर आलू पक गए हैं। अब इसमें मैंने भुना हुआ जो हमारा मटर था पीस के रखा था उसे हम इसमें मिक्स कर देंगे ग्रेवी में। अच्छी तरह से मिक्स करके चला लेंगे।
तो ये अगर आपको कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी लग रही है तो थोड़ा इसमें पानी और ऐड कर दीजिएगा। मुझे थोड़ी गाढ़ी लग रही थी तो मैंने थोड़ा पानी और ऐड करके इसको मिक्स कर लिया है और इसको ढक के रख देंगे थोड़ी देर के लिए और पकने देंगे। अब ये देखिए अच्छी तरह से पक गई है और देखिए ऑयल भी हल्का हल्का ऊपर आ गया है। इससे दिखाता है कि सब्ज़ी अच्छी तरह से पक गई है और निमोना ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और इसको मिक्स करके अब गैस को बंद करके ढक कर इसे थोड़ी देर के लिए रख देंगे कि सारे फ्लेवर्स अपने आप में मिक्स हो जाएं। तो थोड़ी देर के लिए इसे बंद करके रख देना, गैस ऑफ रखनी है। खा के बताओ कैसा है। तो आप भी ये रेसिपी ट्राई करिएगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए।